हे गाइस व्हाट्स अप, कैसे हैं? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों आज के इस वीडियो सेगमेंट में हम UPSC Topper रही प्रतिभा वर्मा, यानी कि अभी जो दो दिन पहले UPSC का रिजल्ट आया है जिसमें UPSC में टॉपर रही है, लड़कियों में तीसरी रैंक आई है एआईआर तीन प्रतिभा वर्मा, उनकी कॉपी हम देखने जा रहे हैं। बाकायदा उन्होंने UPSC के एग्जाम में आंसर राइटिंग कैसे की उनकी कॉपी देखेंगे। देखिए ये जो कॉपी की प्रक्रिया, अभी मैंने इनकी कॉपी देखी कि इन्होंने UPSC में कैसे लिखा। आज इस इनकी कॉपी देखने के बाद आपको लग जाएगा कि भैया जो टेक्निक है, जो UPSC की डिमांड है, लिखते कैसे हैं आंसर मेंस में, कि इन्होंने एआईआर तीन मतलब ऑल इंडिया रैंक तीसरी सिक्योर की, ये कैसे सिक्योर किया जा सकता है। ठीक है, तो भैया लिखने की जो स्किल है वो डेवलप कैसे की जाए, आज प्रतिभा वर्मा की कॉपी से हम देखेंगे। ठीक है, देखिए इससे पहले मैं आप लोगों को लगातार बताता हूं कि ये जो अभी प्रतिभा वर्मा है जिनकी रैंक तीन है वो ऑलरेडी सिलेक्टेड थी। आई थिंक कि ये आईआरएस इस तरह की पोस्ट, अ, पे पहले ही, अ, चयनित हो चुकी थी UPSC के थ्रू। इस बार फिर से इन्होंने अपनी रैंक को सुधारने के लिए, अ, एग्जाम दिया था और इस बार इन्हें अच्छी सफलता मिली और तीसरी रैंक पूरे भारतवर्ष में इन्हें मिली है। ठीक है, तो भैया प्रतिभा वर्मा से तो आप सभी जानते होंगे प्रतिभा वर्मा को, और इसे इंट्रोड्यूस करने की जरूरत नहीं है। आशा करता हूं कि इस वीडियो सेगमेंट को देखने के बाद आज से ही आप लिखना शुरू कर देंगे, क्योंकि भैया शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता दूं कि भैया लिखना बहुत जरूरी है, क्योंकि 1750 नंबर जो मेंस के पूछे जाते हैं, ये 1750 का रोल बहुत बड़ा है। ठीक है, और जो कट ऑफ है, अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो कम से कम अगर अंतिम लिस्ट में जगह बनानी है तो आपको 950 नंबर से ऊपर लाना ही होगा। कम से कम की बात कर रहा हूं मैं, तो कह रहा हूं भैया 1000, अगर आपको सिलेक्शन लाना है तो कम से कम 1000 नंबर लाना ही होगा अंतिम लिस्ट में अगर जगह बनानी है। ठीक है, तो भैया मेंस कितना इंपॉर्टेंट है उसकी जरूरत अब बताने की जरूरत नहीं है। ठीक है, बढ़ते हैं प्रतिभा की कॉपी की ओर, और नई नई टॉपर हैं, इनसे सीखिए लगातार किस तरह से लिखती हैं और UPSC में जो एग्जामिनर है वो क्या चाहते हैं आपसे, जो प्रतिभा ने लिखा और ऑल इंडिया रैंक तीन ही नहीं मिला अभी दो दिन पहले जो रिजल्ट आया। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं कॉपी की ओर, ज़्यादा समय ना लेते हुए। देखिए मैं स्क्रॉल करता हूँ, देखिए देखिए ये प्रतिभा के आंसर जो हैंड राइटिंग है, प्लीज हैंड राइटिंग पे मत जाना आप, उसके टेक्निक को समझिए। ठीक है, देखिए पहला जो क्वेश्चन है वो कुछ इस प्रकार से है कि आरसीईपी के महत्व की व्याख्या करते हुए इस पहल में भारत की सहभागिता के विभिन्न पहलुओं पर चर्चा कीजिए। ठीक है, आरसीईपी की बात की है कि इसकी महत्वता के बताना था और इससे पहल को, इसमें भारत की सहभागिता के विभिन्न पहलुओं पर चर्चा करनी थी। देखिए टॉपर रही है प्रतिभा वर्मा, हाल ही की टॉपर, मीडिया में सुर्खियों में है अभी। देखते हैं कैसे इन्होंने लिखा। देखिए देखिए एकदम एकदम टेक्निक को समझिएगा। देखिए लिखती है RCEP is a free trade agreement between ASEAN countries and six countries in Indo Pacific with which ASEAN has FTA, ठीक है। ये आरसीईपी को कितने तीन लाइनों में, ये तो UPSC की कॉपी है और थोड़ी सी शॉर्ट होती है, अगर आप लंबी देखें तो ये कम से कम ज्यादा से ज्यादा ये दो लाइन में यहाँ पे डिस्कस कर दिया कि आरसीईपी है क्या, जो कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है किसमें, आसियान देशों के और छह देशों के बीच जो इंडो, इंडो पैसिफिक के साथ जो है एफटी का है, ठीक है। बाकी सिग्निफिकेंस, अब देखिए सिग्निफिकेंस के बारे में आगे यहाँ पे इन्होंने लिखा है, ठीक है। सिग्निफिकेंस क्या है इसके सिग्निफिकेंस देखिए इस तरह से, देखिए टेक्निक को समझिए, मैं आपको कॉपी दिखाने का मतलब इस तरह के टेक्निक को, इसके सिग्निफिकेंसेस क्या है, क्या है देखिए ये यहाँ पे इन्होंने सिग्निफिकेंस डाला और उसके बाद क्या किया है इन्होंने, ये देखिए ये, ये पैरा में नहीं लिखते हैं टॉपर्स। में लगातार यहाँ पे कनिष्क कटारिया की कॉपी को भी डिस्कस किया और सृष्टि जयंत देशमुख की कॉपी को डिस्कस किया, हिंदी मीडियम के टॉपर रहे रवि सिहाग की भी कॉपी को डिस्कस किया। और यहाँ हमने पाया कि लोग आज की डेट में पैराग्राफ में नहीं लिख रहे हैं, वो आज की डेट में पैराग्राफ को छोड़कर to the point in the sense point में लिखना पसंद कर रहे हैं। अब पॉइंट में लिखना क्यों? क्योंकि भैया जो UPSC की डिमांड है, जो वो क्वेश्चन में पूछना चाह रहे हैं, वो आप पैरा में ना लिखकर to the point, point point में लिखकर खत्म कर दे। और इससे क्या होता है, आपका समय भी बचता है और तीन घंटे में जो बीस प्रश्न UPSC पूछता है उसका जवाब भी आप आसानी से दे पाते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं। देखिए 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 कितना सुसज्जित ढंग से यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, इतने अच्छे तरीके से आ, इन्होंने क्या किया है, ये पॉइंट वाइज में लिखा है, सारे आंसर पॉइंट वाइज में लिखा है और जो इंपॉर्टेंट टर्म है, इंपॉर्टेंट जो वर्ड्स यूज किए हैं उन्हें अंडरलाइन भी किया है। इस पर पहल कीजिए, इस पर नजर डालिए, ठीक है, और अपनी आंसर राइटिंग करते वक्त भी इस तरह से इंप्रूव करें, ठीक है। देख सकते हैं आप, आप देखिए ये पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और अभी मैं आगे देखिए, देखिए इंडियाज एंगेजमेंट की जो बात कही है, देखिए किस तरह से लिखती हैं, trade in goods, trade in services. और देखिए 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 ये शॉर्ट में इन्होंने पूरा किया और यहाँ पे एक comment किया और आई होप कि ये आंसर समाप्त हो जाएगा, ठीक है। देखिए ये इसका, इसका आंसर समाप्त हो गया। तो आंसर राइटिंग देखिए, अब मैं बहुत से लोग एक और खामियां बताऊं, बहुत से लोग कहते हैं कि भैया आंसर राइटिंग लिखते थे मैं, ये तो सिक्स क्लास के बच-, बच्चों से भी है, पुअर हैंड राइटिंग लिखी है, तो भैया ये UPSC Topper all India rank तीन इन्हें सिक्योर मिला है, प्रॉपर IAS की रैंक मिली है। आप इन्हें देख ले कि ये जो हैंड राइटिंग है, चाहे हैंड राइटिंग आप ऐसे लिखें चाहे कुछ भी लिखें, बस एग्जामिनर जो चेक कर रहा है उसे पढ़ने योग्य हो, बाकी वहां पे आपकी आ, कितना सुंदर लिखा है वो नहीं चेक करते हैं, ठीक है।
तो आगे बढ़ते हैं, देखिए अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से और प्रतिभा कैसे लिखती हैं। लिखा है क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है कि यह व्यापक रूप से स्वीकार किया गया है कि स्मार्ट परिवार विदेश, सॉरी, स्मार्ट पावर विदेश नीति के अपेक्षित परिणामों को प्राप्त करने का सर्वोत्तम संभव तरीका है। भारत के संदर्भ में इसका परीक्षण कीजिए। अच्छा प्रश्न है। अब देखते हैं प्रतिभा कैसे लिखती है। ऑल इंडिया रैंक 3 इन्हें मिली है पूरे भारतवर्ष में। सीखिए इसकी कॉपी से कुछ सीखिए, ठीक है। देखिए ट्रेडिशनल फॉरेन पॉलिसी पे, अ, के जो मेथड्स हैं, हार्ड पावर और soft power only are on the longer enough. देखिए हार्ड पावर और सॉफ्ट पावर जो हमारी फॉरेन पॉलिसी होती है, हमारी जो विदेशी नीति होती है, वो हार्ड पावर और सॉफ्ट पावर के, अ, के अलावा, अ, और कुछ नहीं, ठीक है। इन्होंने यही लिखा है, अ, hard power and soft power only are no longer enough, ठीक है। अब देखिए स्मार्ट पावर क्या है, ये इन्होंने क्या किया है, डिस्कस किया है। जो टू द पॉइंट, देखिए, देखिए फिर से पॉइंट में आ गई है। अगर ये देखिए आप इस बातों को समझिए कि अगर ये पैरा में लिखना शुरू कर देती कि ट्रेड एंड बिजनेस टाइज, अब ये ट्रेड एंड बिजनेस टाइज को अगर ये पैरा में लिखती तो लंबे में लिखना पड़ता भैया, और ये लंबे में इन्हें कितना ज्यादा से ज्यादा 2 सेकंड लगा होगा ट्रेड एंड बिजनेस टाइज को लिखने में। बाकी अगर, अ, अ, इसी पॉइंट को अगर इन्होंने पैरा में लिखा होता ये तो आराम से इनका 30 सेकंड, अ, से ऊपर लगता, मेरे को लगता है कि 1 मिनट भी लग सकता था। जो जहां पे आपका 45, अ, सेकंड से 1 सेकंड, अ, मिनट लग रहा है, वहां 2 से 3 सेकंड में अगर एक पॉइंट खत्म हो गया तो कितना शॉर्ट में। यही टेक्निक को आपको सीखना होगा अगर आपको मेंस में अच्छी, अ, जो मार्क्स है वो गेन करने हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं। देखिए, अ, ये देखिए, देखिए टेक्निक को समझिए किस तरह से ये आंसर लिखते हैं। देखिए इन इंडियाज कॉन्टेक्स्ट, भारत के संदर्भ में भी आगे लिखा है। और हैंडराइटिंग पे प्लीज मत जाना, आप हाल में ही रिजल्ट है आपके सामने है, मीडिया में सुर्खियों में है, आपके सामने है, इनकी ये कॉपी है। अब जो लोग कहते हैं हैंडराइटिंग कितना खराब, आप हाल ही की कॉपी है ये, और इन्हें देखिए, और UPSC ने बाकायदा यहाँ पे तीसरी रैंक इन्हें दी है, तो भैया हैंडराइटिंग पे मत जाओ, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है, देखिए आप देख सकते हैं, जहां एक ओर जल में दक्षिण एशिया में क्षेत्रीय एकीकरण को और अधिक घनिष्ठ बनाने की क्षमता है, वहीं दूसरी ओर यह भारत के पड़ोसी देशों के बीच विश्वास की कमी का प्रतीक रहा है। इस पे विश्लेषण करना था। देखिए अब देखिए पहले थोड़ा सा जहां देखिए आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप देखिए इन्होंने कुछ line water has become one, in one of the most valued resources in twenty first century, तो ये जो है ये, ये पैरा में लिख दिया अभी। देखिए लेकिन पैरा में अभी लिखा है, देखिए फिर से इन्होंने एक पॉइंट में आ गए। तो भैया पॉइंट में क्यों लिखना है, क्योंकि भैया आप कम शब्दों में आप अधिक से अपनी बात रख सकते हैं और कम समय में, मेन बात यह है कम समय में आप अपनी बात एग्जामिनर के सामने रख देते हैं। जो UPSC की डिमांड है, जो UPSC की चाहत है उस प्रश्न को लेकर, वो उस चाहत को यदि आप पूरा करेंगे तो भैया सिलेक्शन की संभावनाएं बढ़ जाती हैं, जो कि प्रतिभा को यहाँ पे ऑलरेडी मिला, ठीक है। चलिए देखिए टेस्ट डिफिसिट की बात की गई है, आगे इंडिया नेपाल इंडियन, देखिए आप, मैं थोड़ा सा आगे स्क्रॉल करते चलता हूँ, ठीक है, और अगला प्रश्न आ जाता है। तो भैया इस तरह से आपको भी आंसर लिखना होगा, ठीक है। देखिए आप देख सकते हैं, देखिए पॉइंट में लिखा है, पॉइंट में लिखा है। और भी इनकी कॉपियां हैं, और भी पेपर टू की है, पेपर टू की, सॉरी ये तो पेपर टू, पेपर थ्री की भी है, पेपर वन की भी है, और भी बहुत सी कॉपियां हैं, इनकी कॉपियां हैं, उनको भी हम डिस्कस करेंगे। नवाचार जो उत्तर में नवाचार, जो आंसर राइटिंग में नवाचार है, जो स्किल है, उसे सीखने की जरूरत है, ठीक है। तो ये तो रही प्रतिभा वर्मा की कॉपी, और जिन्होंने IAS की रैंक सिक्योर की है इस बार के रिजल्ट में, और ओल्ड राजेंद्र नगर में इन्होंने लिखा था। और ये आशा करता हूँ इस वीडियो सेगमेंट से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो से सीखने को मिला तो प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, क्योंकि आप आज अगर शेयर करेंगे तो अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचेगी और अधिक से अधिक लोग इनकी कॉपी को देखकर अपनी राइटिंग में सुधार लाने की कोशिश करेंगे। चलिए तब तक के लिए धन्यवाद, शेयर करते रहें।